हमारी दुनिया जितनी बड़ी है उतना ही बड़ा इंटरनेट भी है इंटरनेट पर हम पहले ही आपको वीडियो बना के बता चुके हैं कि जो इंटरनेट हम चलाते हैं वो तो सिर्फ नौ परसेंट ही चलाते हैं बाकी का इंटरनेट डीप वेब और डार्क नेट में होता है इन सब के साथ ही आज हम लाए हैं आपके लिए बेहत खास अंग जो आपको यह सोचने में मजबूर कर देगा कि हमारी दुनिया में बहुत सारे रहशी चिपे हुए हैं हेलो मिस्टीरियस बुक मेंबर मैं हूँ आपका दोस मोनू चलिए खोलते हैं मिस्टीरियस संडे का वेहदी खास एपिसोड अगर आज का अंग शुरू करने से पहले अगर आपने हमारी चैनल मिस्टीरियस बुक को सस्क्राइब नहीं किया है और यूट्यूब में बहुत सारी वीडियो हमें मिल जाती हैं वह किसी भी छेतर की क्यों नहीं हो क्योंकि आज हर कोई अपने स्मार्ट फोन में इंटरनेट चलाता है अधिकांस लोग अपना काफी समय इंटरनेट पर व्यतीत करते हैं और यूट्यूब में भी पर आपको क्या पता है दोस्तो यूट्यूब में कुछ ऐसे चैनल भी हैं जो अपने आप में बहुत सारे रहश्यों को लिए हुए हैं इन चैनलों में ऐसे वीडियो हैं जो आपको हिला दिंगे नमबर चार पर बात करें तो है नासा जिम 108 कहा जाता है यह एक नासा के वैग्यानिक का चैनल था वहीं कुछ लोगों का दावा है कि यह चैनल जिस वैग्यानिक का था वह आप इस दुनिया में नहीं है कोई और है जो उसके वीडियो को इस चैनल पर अपलोड करता है उस वैग्यानिक ने इस चैनल पर अपने वीडियो के माधियम से लोगों को यह बताने की कोशिस की है कि सरकार आम लोगों से रहश्यमई जानकारियों को छिपा कर रखती है चलिए इसका एक वीडियो देखते हैं जो अपने आपने काफी रहश्य मही है नजाने वह इनसान क्या कहना चारा है इस वीडियो के माध्यम से आप लोग देखिए इस वीडियो में काफी सारे रहश्य चिपे हुए हैं पर जब आप इस चैनल के अबाउट सेक्षन में जाएंगे तो आपको यहां यह लिखा मिलेगा जहां पर यह व्यक्ति कहना चारा है कि इसके क्लाइंट ने उसे यह वीडियो दिया है अपनी मृत्यों के बाद रिलीज करने को भी कहा है यानि अब वो इनसान इस दुनिया में नहीं है नमबर तीन पर बात करें तो क्रीपी ब्लॉग नाम का चैनल भी काफी रहश्य मही है आप यह जानके हिल जाएंगे दोस्तों कि इस चैनल पर सिर्फ एक ही वीडियो है कई बुद्धी जीवियों का दावा है कि इस सक्स ने एक महिला को मार कर अपने गार्डन में दफना दिया है और उस महिला के कपड़े एक डॉल को पहना कर यह वीडियो बनाया है इस मामले में कितनी सचाई है यह तो हम नहीं जानते पर इस चैनल में मौझूद सिर्फ एक ही वीडियो बहुत सारी रहश्यों को दिये हुए है उस सक्स ने इस वीडियो के माध्यम से क्या कहना चाहा है यह कोई नहीं जानता पर यह वीडियो अपने आप में बहुत भयानक भी है वह रहश्यमाईर डॉल आई फिल फैंटास्टिक नामक गाना गाती वी नजराती है और कभी कवार अपने हाथ को हिलाती है झाल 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 तो रॉबर्ट हेल्पमैन नाम का चैनल भी काफी रहश्यो को लिए है इस चैनल पर डेसी नाम की एक लास है जिसे एक सक्स बार बार तरत्र की यातनाय देता है और कभी कवार्टों से खाना भी खिलाता है कई बुद्धी जीवियों का दावा है कि इस वीडियो में जो सक्स एक लास को लिए है वो एक असली की लास है और वो सक्स एक साइको किलर है तीन साल से इस चैनल पर कोई भी नया वीडियो नहीं आया है पर तीन साल पहले के सारे वीडियो रहश्यमई हैं आप भी इस वीडियो को देखिए कई अन्य यूट्यूबर्स ने इस चैनल के वीडियो पर अपनी अपनी राय भी दी है और कई बुद्धी जीवियों ने अपनी वीडियो के माध्यम से यह बताने की कोशिस की है कि वह सक्स उस डेड़ बॉडि के क्या करता है इस चैनल पर सारी की सारी वीडियो काफी भयानक हैं यहां तक कि लास में भिनभिनाती हुई मक्यों की आवाज भी साफ कैमरे में सुनाई देती है नमबर एक पर बात करें तो वह है नाना825763 यह चैनल में अपलोड किये गए बहुत सारे वीडियो काफी भयानक हैं पर इस चैनल का एक सबसे ज़्यादा वाइरल वीडियो जो था यूजर666 यह आपको यह सोचनल मजबूर कर देगा कि इस दुनिया में सैतानी ताक्ते भी मौजूद हैं देखिए यह सक्स यूटूब के बाद 6666 लिखके बार बार पेज को रिफ्रेस कर रहा है और कुछ देर के बाद क्या होता है आप खुद देखिए आप लोगों को क्या लगता है उस वीडियो में क्या हो रहा था और आपकी इन अन्नी यूटूब चैनलों के बारे में क्या राय है अपनी राय हमें बताना न भूलें दोस्तो जल्द मिलते हैं मिस्टीरियस संड़े के एक नई रोचक एपिसोड में एक नई मिस्टीरियस कहानी के साथ तब तर रखे अपना ख्याल मैं मोनू लेता हूँ आप सभी से विदा नमस्कार